चलिए बेटा, एक बार फिर से आप सबका अपने YouTube channel teacher भर्ती गुरुकुल पर हार्दिक स्वागत है। जैसा कि अभी अभी आप लोगों को खुशखबरी मिली होगी, ठीक है ना बेटा, कि सीटेट का नोटिफिकेशन जारी हो गया है। 2022 दिसंबर से स्टार्ट होंगे एग्ज़ाम और ये एग्ज़ाम चलते रहेंगे जनवरी के लास्ट तक। जैसा पिछली बार हुआ था 40 डेज एग्ज़ाम चले थे, वैसा फिर से एक बार होगा। ऑनलाइन प्लेटफॉर्म, ऑनलाइन की तरीके से एग्ज़ाम होगा, ठीक है ना बेटा। तो बहुत अच्छी बात है, ऑनलाइन में बहुत अच्छा रहता है, कहीं से भी क्वेश्चन गलत होने के चांस नहीं होते हैं, जो गलत हो जाते हैं उनको सही करने का ऑप्शन होता है। और यहाँ पर क्या होता है, ऑब्लिक किया, गोला किया और क्या हो जाता है बेटा, कभी कभी गलत फिर वो सही नहीं होता है। तो बहुत अच्छा ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के माध्यम से अगर पेपर कराया जा रहा है तो आपके हित के लिए बात की जा रही है, ठीक है ना बेटा। समझो, अभी अभी आपको फॉर्म भरना है, 31 अक्टूबर से आप फॉर्म भरना शुरू करेंगे, जैसा आपको पता चल गया होगा, चैनल पे वीडियोस पड़े हुए हैं। और फिर उसमें से एक पार्ट आता है चाइल्ड डेवलपमेंट का 30 नंबर का बेटा, कितने नंबर का? 30 नंबर का आता है, जिसमें से आप लोगों को क्या पढ़ना है, किस तरीके से पढ़ना है, बस इतना सा जान लीजिए, इतना सा समझ लीजिए और आपके लिए 30 में 30 नंबर लाना आसान हो जाएगा। देखिएगा बेटा, सबसे पहले हम चाइल्ड डेवलपमेंट की बात करें, हम बाल विकास की बात करें, तो बाल विकास नंबर एक पर होता है पेपर स्टार्ट करते ही, और पहला ही क्वेश्चन सकारात्मक दृष्टि से अगर सही हो जाता है, क्योंकि बाल विकास बहुत सरल विषय है, सिर्फ आपको एक से पाँच के बच्चे को जानना है, एक से पाँच के बच्चे किस तरीके से सोचते हैं, किस तरीके से उनका चिंतन होता है, किस तरीके से वो समझने का प्रयास करते हैं चीज़ों को, और फिर समझ करके वो चीज़ों को बताने का प्रयास करते हैं, ये सब बेटा इसके अंतर्गत आता है। लेकिन इंपॉर्टेंट बात क्या है, चाइल्ड डेवलपमेंट बाल विकास से जो 30 प्रश्न आएंगे उसमें से 30 प्रश्नों में हम लोग जो टॉपिक पढ़ेंगे उसमें से जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है जहां से बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं, पहला टॉपिक है बाल विकास। बाल विकास की अवधारणा को जानने का प्रयास करेंगे। क्या करेंगे बेटा? बाल विकास की अवधारणा को जानने का प्रयास करेंगे, किस तरीके से बालक, किस तरीके से उन बालकों में परिवर्तन होते हैं, किस तरीके से बालक आगे चलकर शिक्षा स्तर को अपने धीरे धीरे ऊंचा बढ़ाता रहता है, किस तरीके के लोग सहयोग करते हैं समाजीकरण के आधार पर, ठीक है ना, ये जानने का हम प्रयास करेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट जो बात है बेटा, यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट बात जाननी है वो जाननी है हमको अधिगम के सिद्धांतों में एक सिद्धांत आता है, भाषा अधिगम का सिद्धांत। भाषा अधिगम का सिद्धांत, और ये भाषा अधिगम का जो सिद्धांत होता है बेटा, ये सीटेट में मैक्सिमम पार्ट्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, भाषा अधिगम के सिद्धांत, जिसमें से भाषा अधिगम के सिद्धांतों की अगर हम बात करें तो बात किसकी करेंगे बेटा? बात करेंगे जीन पियाजे महोदय की, बात करेंगे वाइगोत्स्की महोदय की, बात करेंगे कोहलबर्ग महोदय की, बात करेंगे नॉम चॉम्स्की महोदय की, मोस्ट इंपॉर्टेंट नॉम चॉम्स्की महोदय, भाषा अधिगम का सिद्धांत, ठीक है ना बेटा। बात हम करेंगे मनोसामाजिक सिद्धांत एरिक्सन महोदय की। ये सब जान लेंगे, पहचान लेंगे, क्यों? क्योंकि आप लोगों ने अगर प्रीवियस ईयर के पेपर दिए होंगे, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के जो क्वेश्चन पेपर हुए पिछली बार, जिन लोगों ने परीक्षा दी होगी, जिन लोगों ने नहीं दी है, जो लोग पहली बार देने जा रहे हैं, उनको भाषा अधिगम के सिद्धांतों को बहुत अच्छे से पढ़ना है बेटा। मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, यहां से मैक्सिमम क्वेश्चन पूछे जाते हैं भाषा अधिगम के सिद्धांतों से, इसलिए यहां पर बनाएंगे स्टार। क्या बनाएंगे बेटा? स्टार। इंपॉर्टेंट बात क्या है, भाषा अधिगम के बाद हम एक नया टॉपिक पढ़ेंगे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जहां से मैक्सिमम क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वो है बेटा समावेशी शिक्षा। किसकी बात करेंगे? समावेशी शिक्षा की बात करेंगे। समझ रहे हो बेटा? समावेशी शिक्षा में हम पढ़ने से पहले बाल केंद्रित शिक्षा से शुरू करेंगे, प्रगतिशील शिक्षा के बारे में बताएंगे और फिर धीरे धीरे करके हम प्रत्येक बालकों की चर्चा इसके अंतर्गत करेंगे। जिस तरह के बालकों की सोच होती है, चिंतन होता है, समस्या समाधान, समस्या हल करने की जो क्षमताएं विकसित होने लगती हैं, उन सब की बात बेटा हम समावेशी शिक्षा के अंतर्गत करेंगे। और फिर मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक, सिर्फ बेटा जो हम ये टॉपिक बता रहे हैं ना, अगर इतना ध्यान से पढ़ लोगे बाहर का क्वेश्चन नहीं देखने को मिलेगा, लेकिन याद करना बहुत अच्छे तरीके से पढ़ेंगे। एनसीएफ 2005, क्या बेटा? एनसीएफ 2005 को पढ़ेंगे, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2005। और मोस्ट इंपॉर्टेंट बात बेटा, इसको हम 1975 के पहले एनसीएफ से दो हजार उन्नीस सौ, इससे पहले बेटा एक और काम करेंगे, हम 1988 के दूसरे एनसीएफ से और तीसरे एनसीएफ की बात करें तो 2000 के तीसरे एनसीएफ से आपको जोड़ने का प्रयास करेंगे, कैसे कैसे परिवर्तन आए और एनसीएफ 2005 का निर्माण हुआ। और इसी के अंतर्गत जहां से मैक्सिमम क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एनसीएफ 2005 के भागों की चर्चा करेंगे, एनसीएफ 2005 के सिद्धांतों की चर्चा करेंगे। पांच भाग और पांच सिद्धांत कौन से होते हैं, इसके लिए आप लोगों को ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आना होगा। हम लोग जल्द से जल्द क्लास स्टार्ट करने वाले हैं और आप लोगों को उस क्लास में क्या करना है, ज्वाइन कर देना है, ज्वाइन कर लेना। और देखिएगा जैसे मैं बताता जा रहा हूं ऐसे पेपर में क्वेश्चन बनते हैं या नहीं बनते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, आरटीई, क्या बेटा? आरटीई 2009 अर्थात शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे बेटा? शिक्षा के अधिकार अधिनियम 2009 की बात करेंगे। अब देखो मेरी बात ध्यान से, बाल विकास, चाइल्ड डेवलपमेंट से किस तरीके से बालक और परिवर्तन की बात की गई, परिवर्तन में भी बालक में किस तरीके के परिवर्तन होते हैं, शारीरिक, मानसिक, भावात्मक, आना बेटा, और साथ ही साथ संवेगात्मक, डैश डैश डैश, सांस्कृतिक, नैतिक, जितने भी प्रकार के आपके पक्ष की बात करेंगे उन पक्षों को जोड़ करके हम बताने का प्रयास करेंगे कैसे कैसे बालक जन्म लेता है शैशवावस्था से लेकर और किशोरा अवस्था में जब तूफान की अवस्था कहलाती है, इन सब को हम जोड़ने का प्रयास करेंगे इन टॉपिकों से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। कैसे कैसे बालक में परिवर्तन करना बताया गया, किस तरीके से बच्चे का बढ़ता रहना, बढ़ता रहना मतलब उम्र दर उम्र का जो विकास होता है और किस तरीके से इन लोगों का योगदान हुआ, दंड प्रावधान को दूर किया गया, दंडनात्मक प्रक्रिया को बिल्कुल समाप्त किया गया, जो कॉलेज थे, जो स्कूल थे, किस तरीके से उसको पर्यावरण के साथ जोड़कर पढ़ाना था, किस तरीके से समावेशी शिक्षा के अंतर्गत जो विशेष और विशिष्ट बालक के अंतर्गत प्रतिभाशाली बालक, सृजनात्मक बालक, ध्यान से सुनना बेटा, या शैक्षिक रूप से पिछड़े बालक या समस्यात्मक बालक, डैश डैश डैश, जिस तरह के बालक आपके पेपर में आए हैं, जिस तरह आपके सिलेबस में होंगे, उस तरीके से हम पूरी चीज आपको बताएंगे। एनसीएफ 2005 को बता दिया, आरटीई शिक्षा का अधिकार अधिनियम बता दिया। मोस्ट इंपॉर्टेंट जो बेटा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये ध्यान देने वाली बात है। कौन कौन से मैंने बताया? मैंने बताया बेटा जीन पियाजे संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत, ध्यान से कहीं नोट कर लेना और जब भी पेपर होगा देख लेना क्वेश्चन मैक्सिमम कहां से पूछे गए। वाइगोत्स्की महोदय सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत, वाइतगोस्की महोदय, वाइतगोस्की महोदय सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत, कोहलबर्ग महोदय नैतिक सिद्धांत, कोहलबर्ग महोदय नैतिक सिद्धांत। और फिर इसके बाद आप लोगों ने नाम चॉम्स्की सुना होगा, भाषा अधिगम सिद्धांत, और मोस्ट इंपॉर्टेंट मनोसामाजिक सिद्धांत, मनो मनो सामाजिक सिद्धांत, मनो सामाजिक सिद्धांत एरिक्सन महोदय, ठीक है ना। नाम मैंने आपको ये लिख दिया है लेकिन इसके आगे डैश करके नाम लिख देता हूं, ठीक है ना। इन सब की चर्चा मैक्सिमम पेपर में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये पार्ट ऐसा है बेटा जो मैक्सिमम पार्टों में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो यदि आप लोगों ने इतनी चीजों को बहुत अच्छे से पढ़ा जो आपके सामने दिख रहा है, सामने बिल्कुल डिट्टो ऐसे ही, प्रीवियस ईयर पेपर उठा लीजिए, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में जितने क्वेश्चन पिछली बार जितने भी पेपर्स हुए डेट वाइज डेट्स देख लीजिए, मैक्सिमम क्वेश्चन यहां से पूछा गया। और हाँ, शिक्षा नीति से क्वेश्चन आ रहे थे पिछली बार, ये भी हम आपको पढ़ाएंगे, ठीक है ना बेटा। अभी पूर्णतः लागू तो नहीं हुई, लेकिन जो भी बात कही गई यहां से मैक्सिमम क्वेश्चन पिछली बार पूछे जा रहे थे, तो इस पे भी चर्चा हम लोग कर लेंगे, ठीक है ना बेटा। जो भी बताया गया है, जिस तरीके क्वेश्चन पूछे गए हैं, ये सब बताऊंगा। यहीं पर मैं आपको उन्नीस सौ अड़सठ से जोड़ने का प्रयास करूंगा, उन्नीस सौ छियासी से जोड़ने का प्रयास करूंगा, वो सब बताने का बेटा प्रयास करूंगा जो सीटेट की परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। कोई भी टॉपिक नहीं छोड़ूंगा, कोशिश पूरी रहेगी कम समय के अंदर। क्यों? क्योंकि आज हम लोग डेट देख ही रहे हैं ना बेटा। आज डेट कितनी है सबको पता है, आज डेट है ट्वेंटी। कितनी बेटा? ट्वेंटी। अब जाहिर सी बात है अक्टूबर चल रहा है, नवंबर दिसंबर, हमारे पास दो महीने का समय है और मैं कह रहा हूं दो महीने के अंदर पहले ही करीबन 45 दिन तक ही मैं इस पूरी चीज़ों को कंप्लीट कर दूंगा, ये मेरा विश्वास करिए आप लोग। बस आप लोग को एक काम करना है, क्या? आप लोगों को जल्दी से जल्दी इस चैनल को सब्सक्राइब करना है। क्या करना है बेटा? लाइक करना है। और हाँ, जैसे ही मेरा ये वीडियो पूरा देखिएगा और वीडियो अगर समझ में आता है, अच्छा लगता है, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे तो मैं ये वादा दिलाता हूं, ये विश्वास दिलाता हूं कि मैं आप लोगों के सामने इन सब टॉपिक के साथ सामने दिखूंगा, वो सब बताऊंगा जो प्रीवियस ईयर में पूछा गया है, वो सब बताने का प्रयास करूंगा जो आने वाली परीक्षा में पूछा जाना है। तो आप लोगों को कैसा लगा ये वीडियो आपको बताना है। क्लास खत्म करने से पहले इस वीडियो की समाप्ति पर मैं आपसे एक ही बात कहना चाहता हूं, लगातार विश्वास के साथ बने रहिएगा। टीचर भर्ती गुरुकुल का ये यूट्यूब चैनल आपकी सफलता में आपका साथ देगा, सहयोग देगा। और जब भी आप पेपर हॉल से परीक्षा में परीक्षा देकर निकलेंगे तो आप एक बात जरूर कहोगे कि हाँ, मेरा इस चैनल पे विजिट करना बहुत अच्छा रहा, मैंने इस चैनल से पढ़ा, मुझे बहुत फ़ायदा मिला। इन बातों के साथ मैं अपनी बातों को ख़त्म करूंगा। लेकिन हाँ बेटा, ये इतने टॉपिक, बहुत सारे ऐसे टॉपिक हैं जो मैंने नहीं लिखे हैं। मैं सिर्फ और सिर्फ ये चीज़ बताना चाहता हूं, ये 30 मार्क्स मैक्सिमम कहाँ से जोड़कर लगातार पूछे जाते हैं, वो टॉपिक मैंने बता दिए हैं। इसके अलावा जो टॉपिक और जुड़ सकते हैं, सृजनात्मकता के साथ जोड़ूंगा, ठीक है ना बेटा, बुद्धि के साथ जोड़ूंगा, व्यक्तित्व के साथ जोड़ूंगा, ठीक है ना बेटा, मतलब वो सारे टॉपिक अभिप्रेरणा के साथ जोड़ूंगा, वो सारे टॉपिक जो जुड़ सकते हैं, जो बालक की एक से पाँच की स्थिति को दर्शाते हैं, एक से पाँच की सोच को दर्शाते हैं, छः से ग्यारह वर्ष के बालक की सोच को दर्शाते हैं। क्यों? क्योंकि कक्षा एक में कहा गया है R T E N C F की तरफ से छः वर्ष के बालक का प्राथमिक में प्रवेश, कक्षा एक में प्रवेश करना और ग्यारह तक वो पाँच में रहेगा। तो छः से ग्यारह वर्ष के बालक को बहुत अच्छे से पढ़ना है और उनकी सोच, उनके चिंतन, उनके तर्क के आधार पर प्रश्नों का आंसर देना है।
इसी के साथ इस चीज़ को नोट करिएगा। कैसा लगा वीडियो जरूर बताइएगा। आज के लिए बस इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस वीडियो में लगातार बने रहने के लिए। लेकिन हाँ, मैंने फिर कहा, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा, मैं आपके कमेंटों को पढ़ करके जवाब जरूर दूंगा, ठीक है ना बेटा। तो आज के लिए बस इतना ही। आप लोग लगातार मेरी क्लास में बने रहे, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.